नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है मंकार राश्रीवालों दोसों आपके कर्मों का श्रीफल तूट चुका है अब अगले चार दिरों में आपके जिवन की नई श्रुवात होने वाली है जिया दोसों आपको बता दे कि अगले चार दिनों के अंदर आपकी जुनकाल बेज उखटना होंगे वाकई आपके पूरी जुन भर आप इने याद रखेंगे जिया दोसों आज को यह वीडियो आप शुबी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत पनोंगी इसलिए दोसों आपने बिल्कुल ही बिश्णा करें और शुरूज जले करना तक ज़रू दिखेगा क्यों कर भला तो हो पुरा यह बात तो आपने काफी ज़्यादा शुन होगे लेकि दोसों आपको बता दे कि यह बात बिल्कुल ही इसको वेप्रित शाबित होती है जी दोस्तों अगर आपने कवी किसरी के अशाद अच्छा किया है तो दोस्तों उनका अच्छा परिणाम ही आपको मिलता है विलेगा जी दोस्तों तो इस बात को आपको ध्यान में रखना चाहिए और याश में भी आपके पिछले शमय का जो कर्म है उनका ही शिरिफल आपको मिलने वाले है और आपके जुनकाल में अप्छट चैतरों को लेकर शाओधन रहें होंगे कुछ कारियों पच्छने की अत्यांताव श्वक्ता पढ़ने वाली है जो दोस्तों ये इश में आपके जुनकाल में बहुत बड़े-बड़े बदलाव होने वाले हैं और ये इश में आपके एक छोटी शे नादानी छोटी शी गलती आपके कारियों में रुखाउट ने डाल सकती है तो दोस्तों आप श्रूर से लेकर अंतर तक ज़रूर देखिए ताकि आप उने जुनकाल में कोई गलती ना करें और आने वाले श्रूरी मोके का लाब पूरी परिवार के शाद लेशकें यह दोस्तों इस वीडियो में आप शभी मैत पुंजानकरे को जानेंगे कि अगले चार दिनों में जो गरों किस्तिती होगी इनके शाद आपको कौन से चित्रों को लेकर शावदान लेंगे कौन कारियों को करने से बचने होगी शाथी एश में आपको कौन से लाब मिलेंगे कौन सी बड़ी उपलब्दियां आपको मिलने वाली है और घरों की जो चाल होगी आपके घर के महोल में पार्णिक जुन में क्या क्या पदलाव कौन से शुधार करने वाले हैं तो दोस्तों अंत तक देखिएगा उससे पहले दोस्तों जोवी भग्द वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्ष में सच्चे मन से जय माता दि लिखेगा गुरुजी का और अपनी माता रानी का शीदा सिर्बात पर अपकरेगा तो में तुरों जरूर लिखेगा और यदि आप चनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनलों को भी सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश करके ओल पर श्टेट कर दें तो आई दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों यश्में आप हर काम को वयविस्ते तरीके शेक पूरा करने की कोशिश करेंगे और आप यश्में कामियाब भी रहने वाले हैं दोस्तों आपको बता दे कि आपके अंदर आत्मिक शांती व्यापत रहेगी रिष्तेदारों एक था परश्यों के शाथ संबंदों में और अधिक सुदार भी यश्में आने वाले हैं और इश्में अगर आपके शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों ध्यान रखें कि गुसे वाफिर जीत जैसी नाकार्तमक बातों के वज़शे आपके कुछ कार में बिखना शकते हैं दोस्तों यश्में आएके शंसात्रों में कुछ कमी भी आएगी जिसके वज़शे मन कुछ परिशान रहेगा लेकिन दोस्तों यश्में आपको घबराने की जरुरत नहीं है आगे सलकर आपको लाब होगा और इश्में आपके लिश्में होगे आपको बता दे कि दोस्तों यश्में किसी को दिया गया पेशा भी आपको अचानक से मिलने से वहक से आर्थिक स्तुति की जो परिशानी है वह दूर होंगी दोस्तों आपको मिले हुए पेशो का योगतरिकेशन निवेश करना आपकी जिम्हेदारी होगी तो इस पर जरूर ध्यान दे लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि जरूर से अधिक पेशे के पारे में चिंता करने की वज़र से जो है आपके पेशे और जीवन दोनों कानंद यश्मिन नहीं ले पाएंगे दोस्तों ये दोनों बाते में संतुलन बराई रखें इससे आप अपने जीवन को अच्छी तरह से हुईतित कर पाएंगे इसको प्राण दोस्तों ये आपके लिए श्मियोंगे आपको बता दे कि दोस्तों अपने करम तथा पुछतात के मात्यम से कुछ महत्पून कारियों को पूरा करने में शक्षम रहेंगे आर्थे की स्थिती सुरुद्री और फिर सत्रक्त बने रहेंगी पूरे मानुयोग आर्वा फिर अपने अलक्ष के प्रती समर्पित रहें दोस्तों आपको बता दे कि युआ वर्ग अपने केरियर के प्रती पूरी तरह के घर्चित रहेंगे और शबलता येश में प्राप्त करेंगे शादी दोस्तों याश में फिजूल खर्ची पर नियतर रखना आपके लिए आउश होगा लापरवाई को याश ये पेशा बरबाद हो सकता है इस बात का ध्यान रखे कोट के शमदी मामलों में ये जो समय है आपके लिए किसी भी मरकार का समाधार मिलने की उम्मिद नहीं है तो दोस्तों किसी पर ये शमय अधिक भरशा ना करें ये आपके लिए बहतर होंगे और इश्कुप्रान दोस्तों ये शमय आपके लिए शमय होंगे आपके बता दें कि पिछले कोई दिनों से जो बात आप सोच रहे थे दोस्तों उस बात का तनाव ये शमय आपके उपर मना रहेगा किसी भी बात या फिर शमस्या की वज़र से अपने जिवन सेली में बदलाव नों आने दे दोस्तों जितना शमय आप शांती हो फिर एक गरता में बिताएंगे उतना जल्दी आपको शमस्या का हल मिल जाएगा तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दे और शादि दोस्तों खुद के उपर जो है रखा विश्वास आप बनाई रखें ये आपके भविश के लिए बैतर होंगे और श्कुब्रान दोस्तों ये शमय आपके लिए शमय होगे ये दोस्तों आपको बता दे कि कुश्वे हाथ मन्थन दता एकांत में वहितित करने का प्रयाश करेंगे इससे दोस्तों आपको कुश देनिक उल्धनों से निजात मिल सकती है और दोस्तों ये शमय आपके लिए धन्शमंदी निवेश करने के लिए बहुती उत्तम रहने वाले हैं अर्थिस देती को मजबूत करने में भी अपना ध्यान लगाएं ये आपके लिए बहतर होगे और इसको प्राहत दोस्तों ये शमय अपने जो है परिवार की जर्रतों को नर्दाज ना करें दोस्तों उनका ध्यान रखना आपका महत्पुन दायत रहेगा कुरोद हो अपिर आवेश के चलते आपको कई बार बनता काम को रोक देते हैं इसलिए दोस्तों ये शमय ध्यारे और श्रेम बना कर रखें और कारियों पर ध्यान को कर देते रखें इसको प्राहत दोस्तों ये शमय आपके लिए जुमोंगे आपको बता दें कि दोस्तों करीबी व्यक्ति के बदलते वर्ता को विज़शे उनके उपर रखा विश्वास कम हो सकता है जिसके वज़शे आपको भानोतों गुरूप से तकलिप भी हो सकती है फिर भी दोस्तों आप अपने रिष्टे को काईम रखने की कोशिट करते रहेंगे पेशे के मामले में किसी किसी के दोवरा आपको फसाए बेचा सकता है तो दोस्तों इससे साथनार है पेशे को किसी को देने से यसे में बचे बस यही आपकी शावधानी होगी और इसको प्राहन दोस्तों यह शावधानी होगी में तही की हुई सबी बातों को प्रगिति के और बढ़ता देख आफ़को शमधान प्राप्त होगा आपको दोस्तों यह में आत्मिश्वास और अहंकार में फर्क जानने की आउसर्था होंगी दोस्तों आपको पता आधें, कि जाने जाने में आपकी बातों तोरा, आपों किछी को दिल भी दुखा शकते हैं, किसी के भी एक्तीकत बातों के बारे में टिपणनी करणेसे इसमें परहेच करें, यह आपके लिए बैहतर होगे, दोस्तों ऋचुम् تمुए अच्छा होगा कि कि आप खुद के पड़ती ही जो है ध्यान को करदित करें और इसको प्रांत दोस्तों आपकी केरियर को लेकर बात करें रथा तो आपके वयुषाय की तो दोस्तों यह में करियर में सवकात्म बदलाव दिखने लगेंगे लेकिन दोस्तों यह समय होंगे आपके लिए मन उपस्तिती बनने में अभी थोड़ा वक्त लग सकता है और इसको प्रांत इसमें आपके केरियर के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि वयुषायक अस्तल पर आपके उपस्तिती अनुवार होगा क्योंकि दोस्तों आपके लप्रवाहिश करमचारी भी अपन इसमें इन पर ध्यान दें और अपनी वानी पर शृष्यम रखें यह आपके वयुषायक के लिए यह रहता रहने वाले हैं और इसको प्रांदों से छुमें आपके केरियर के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि विजलस में पेस्तितियां शुमान ही रहेंग दोस्तों किसी ने प्रजेक्ट की जो ठोश समंदी या फिर महत्पुर निर्ले लेने में आप यह सक्षम रहेंगे प्रॉप्टी से समंदीत वयशाय में जल्दी ही अच्छी कोई डील भी हो सकती है दोस्तों नोकरी में लक्ष अथवा टार्गेट उपुरा करने का आपके उपर दवाब भी यह सकता है और इश्कुपराण दोस्तों यह समें आपके केरेर आपके वयशाय के लिए जो समय होंगी दोस्तों आपको बता दें कि वयशाय में आपका कोई नया परयोग भी अमल करना आपके लिए लब दाइक भी रह सकता है और इश्कुपराण दोस्तों यह समें आपके लव लाइफ यानि आपके पारिवरिक जोन की बात करे तो दोस्तों यह में पति-पत्री के बीच कुछ तकराज जेचे इस्तिती रह सकती है घर में अचानक मित्रों के अगमर से घर का वातरन भी कुछ बदल सकता है और इश्कुपराण दोस्तों यह में आपके पारिवरिक जोन की जोन की जोन समय होगे और इश्कुपराण दोस्तों यह सकता है और इश्कुपराण दोस्तों यह सकता है और इसको प्रांद दोस्तों एश्व में अगर आपकी स्वास्त यानि सहत को लेकर बात करें तो दोस्तों एश्व में अकारणी तनाव की स्थिति रहेगी जिसका असर आपकी कारिशमता पर पर बढ़ सकता है दोस्तों अच्छा हूँ कि मेट्रेशन पर आपको शमय वधित करें और इसको प्रांद दोस्ते एश्व में आपके श्वास्त के लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बदा दे कि श्वास्त दो आपका अंत में ठीक होगा लेकिन दोस्तों आपको खान पन के प्रती लापरोही बिल्कुल नहीं बरतना चाहिए और इसकी प्राइद दोस्तों आपको बता दे कि कुछ शम्ए से चल रही श्वास्तमधी परिशानी से आपको रहत मिलेगी रोग जो है निर्वित के लिए प्राकिर्तिक तरीक्यों का अधिक उपयोग करें यह आपके लिए बैतर होंगे और इसका प्राद येश में आपके स्वास के लिопशनी दोस्तों आपको बता दें कि यश में आप गव, लोचन और तगर शवी थोड़ी-थोड़ी मात्रा में लेकर एक लाल कपड़ में बांद कर पूजा के स्थान पर रखें स्विव जी की किरपाशी आप पर किये दे शमस्त जादू टोने का परभाव शमापत हो जाएगा और दोस्तों आप अपने कारियों में भी आगे बढ़ पाएंगे, अपने जोन में शबल्दा को भी इन से प्राद कर पाएंगे, आपके आगे आने वाले शबी बाधाई खत्म होंगे तो दोस्तों ये शमी आप इन उपाएंगे को कर सकते हैं, ये आपके जोन के लिए और आने वाले भाईश के लिए बहुत थी महत्पूर शाबिदोंगे और शादी दोस्तों और अशेह अधिक जानकारें के लिए आप मारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को अधिक ते लाइक करें, शेयर करें, धन्यवाद